हमें तीन सिक्कों के उछालने पर एग्जैक्टली दो हेड्स मिलने की प्रायिकता निकालनी है। ये प्रायिकता निकालने के लिए हम पहले तीन सिक्कों के उछालने पर मिलने वाले सभी संभावित परिणामों को लिखेंगे। तो तीन सिक्के उछालने पर हमें तीनों पर टेल्स मिल सकते हैं। टेल्स टेल्स टेल्स, फिर टेल्स टेल्स और हेड्स, फिर tails heads tails, tails heads heads, heads tails tails. हमें हेड्स टेल्स हेड्स मिल सकता है, हेड्स हेड्स टेल्स मिल सकता है, या यह भी हो सकता है कि तीनों सिक्कों पर हेड्स मिले। तो हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, आठ संभावित परिणाम पॉसिबल outcomes हैं। अब हमें यह पता करना है कि यहां एग्जैक्टली दो हेड्स मिलने की प्रायिकता क्या होगी। चलिए देखते हैं। यहां सभी टेल्स हैं, यहां एक हेड्स है, यहां भी एक हेड है, लेकिन यहां दो हेड्स हैं। फिर यहां एक हेड है और यहां दो हेड्स हैं, यहां भी दो हेड्स हैं और यहां तीन हेड्स हैं, इसलिए हम इसे नहीं लेंगे। मतलब यहां तीन परिणाम ऐसे हैं जहां हमें एग्जैक्टली दो हेड्स मिलते हैं। तो यहां एग्जैक्टली दो हेड्स मिलने की प्रायिकता, यहां एग्जैक्टली शब्द लिखना बहुत जरूरी है ताकि आप तीन हेड्स वाले परिणाम को ना लें, क्योंकि वहां भी दो हेड्स हैं, लेकिन हमें एग्जैक्टली दो हेड्स वाले परिणामों को ही लेना है। तो यहां एग्जैक्टली दो हेड्स मिलने की प्रायिकता बराबर तीन परिणाम जहां एग्जैक्टली दो हेड्स मिलते हैं बटा आठ संभावित परिणाम है, और ये तीन बटा आठ के बराबर है। यही हमारा उत्तर है।